दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी लोग जानने वाले हैं कि अगर आपकी मोबाइल फ़ोन में अलार्म सेटिंग हो जाती है या तो कर देते हैं और उसको बाद में आप हटाना चाहते हैं तो उसको है डायरेक्टली आप कैसे हटा सकते हैं यानी रिमूव कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में आप सभी लोग को बताने वाला हूं। इसके लिए आपको करना है क्या गाइज, आपको स्क्रीन पे देखना है कि कहीं पे क्लॉक या तो घड़ी की आइकन आपको देखने को मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। तो इसमें देख सकते हैं गाइज, इसमें है लिखा हुआ क्लॉक। इसमें जैसे मैं ओपन करता हूं तो आप लोग देख सकते हैं गाइज, ये जो कि अलार्म है छः बजे है, सात बजे है और आठ बजे, यानी एक घंटे बाद एक घंटे बाद करके है जो कि तीन गो अलार्म इसमें सेट हो चुकी है। अब इसको डायरेक्टली अगर सेटिंग में जाकर देखते हैं गाइज तो कहीं पे पता नहीं चलता है, तो आपको डायरेक्टली है जो कि स्क्रीन पर से ही इसको रिमूव आप कर सकते हैं। आज इसमें देख सकते हैं कि ये जो है तीन अलार्म सेट हो चुकी है, जिसमें गाइज आप जो भी अलार्म को ऑफ करना चाहते हैं उसको आपको ये जो एनेबल है इसको आपको ऑफ कर देना है। ऑफ आप करते हैं तो इस तरीके से इंटरफेस ओपन होके आएगी, जिसमें फर्स्ट में सेलेक्ट और दूसरी ऑप्शन में turn off on on October सत्ताईस टुमारो, और उसके जस्ट नीचे में आप देखेंगे turn off this repeating alarm, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप इसमें क्लिक करते हैं तो आपकी जो अलार्म है वो ऑफ हो चुकी है। इसमें गाइस जो सेकेंड है इसको भी आपको उसी टाइप से काम करना है, जिसमें कि आपको सेकेंड ऑप्शन देखने को जो मिल रही इस पे आपको क्लिक करना है। ये जो दोनों टाइमली था ये दोनों अलार्म ऑफ हो चुकी है। तो गाइस दो जो अलार्म थी इसको मैं एनेबल ऑफ कर चुका हूँ। जो तो जब भी इसको एनेबल करेंगे ये हो जाएगी फिर से अलार्म चालू। अगर गाइस इसको आप है जो कि परमानेंट रिमूव यानी डिलीट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो अलार्म की आइकन आ रही इसको उंगली से आपको थोड़ा सेकेंड के लिए प्रेस करके रखना है। जैसे आप प्रेस करके रखते हैं तो देख सकते हैं गाइस नीचे है जो कि डिलीट का आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। इस पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो जो है कि अलार्म आपका परमानेंटली ख़त्म हो जाएगी। तो इसी तरीके से है जो कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से अलार्म है जो कि रिमूव कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं और एनेबल ऑफ भी कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आप सभी लोगों को वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक एक ज़रूर कर दीजिएगा। बस आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय।